Sine two x plus sine five x minus sine three x बराबर ये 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 है। ठीक है तो पहले तो ऐसे तो होने वाले नहीं, कुछ सिंप्लीफाई करना है। इन दोनों को साथ लीजिए आप। इन दोनों को साथ लीजिए, बताइए क्या आएगा। साइन टू एक्स को छोड़ दिया वैसे as it is sine C minus sine D क्या होता है? Two cos C plus D by two C plus D by two बोले तो फोर एक्स और क्या होता है? Sine x sine C minus D by two sine C minus two कितना होगा? Five x minus three x two x और ये हो जाएगा साइन एक्स सही बात। नीचे बताइए क्या है? नीचे वाले पार्ट को एज इट इज़ छोड़ देते हैं, यही वाला। ऊपर मुझे कुछ कॉमन दिखने लगा है और मुझे क्या दिखने लगा है? टू साइन एक्स कॉमन दिखने लगा है। इसको अपने क्या लिख सकते हैं? Two sine x cos x. तो टू साइन एक्स तो मुझे कॉमन दिख गया भाई। वैल्यू और क्या आ जाएगी? Cos x plus cos four x. और कॉस फोर एक्स को मैं लिख सकता हूँ one minus two sine square two x. ध्यान से देखिए, जो डिनोमिनेटर में था क्या यही वाला टर्म था क्या? ये एज इट इज ये दोनों आपस में क्या होंगे? कट जाएँगे। बचा क्या अपने पास? Two sine x. Two sine x का इंटीग्रेशन बता दीजिए। Minus two cos x plus इस ऑप्शन में है। Minus two cos x plus C, D is the required answer. खत्म हो गया क्या क्वेश्चन? कुछ नहीं करना था। इसमें sine C minus sine D formula लगा दिया, two cos C plus D by two sine C minus D by two. यहाँ से टू साइन एक्स कॉमन लिया तो ये नीचे डिनोमिनेटर बन गया, वो कट जाएगा, बचा टू साइन एक्स, उसका integration minus two cos x.